सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़ी असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम नमबर सीरीज के अंदर 2012 से लेके 2019 तक जो भी कोशन आये हैं उन सभी को हम करने वाले हैं और उसमें हम देखेंगे कि किस तरह की नमबर सीरीज पैटरन यूज हुआ है क्या ट्रिक यूज हुई है और किस तरह से हम बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं और इसमें इस वीडियो में आपको लेवल भी पता चल जाएगा कि यूजी सी नैट में किस लेवल तक के कोशन आते हैं नमबर सीरीज में तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें से काफी कोशन आगे भी आने के संभावना है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोशन भी जोईन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के स्टड़ी नोट से देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्ड एर कोशन पेपर देते हैं विद कोशन हमारा दिसमर 2015 के इंदर आया है जो हमने पैटरन किया था उसमें से देखते हैं में से कौन सा पैटरन लगता है देखिए यहां पर इसने दिया है कि दो पांच फिर 10 फिर 17 फिर 26 फिर 37 तो मैंने कल आपको कई पैटरन बताए थे तो सबसे पहले हमें इसमें यह देख इसमें यह देखते है कि इन सभी में डिफरेंस कितने का है यह देखिए दो और पांच के अंदर डिफरेंस है दोस्तों तीन का फिर पांच और दस के अंदर है दोस्तों पांच का फिर है साथ का और फिर है कितने का है नो का है और फिर कितने का डिफरेंस दोस्तों ग्यारा और यह देक हैं। दोस्तों इन के इंदर भी फिर डिफरेंस दिया हुा है। इनके इंदर दो दो का डिफरेंस दिया है। देखे तीन पांच साफ ओंनो ग्यारा है तो यहाँ पे जो अगला हमारे a ग्याज़ की यहाँ कि हैगा 13 option के बार 13 की लिखन करना है능 15ays up you can दिया है तो इस तरह से हम बिलकुल असानी से कुर्षन कर शक्ते हैं तो इस तरह के कोशन हमारे आते हैं अब हम अगला कोशन देखते हैं दोस्तो अगला कोशन हमारा जुलाई 2016 के अंधर आया था fit 1011 भी जारा, तेश, उनतालेस और फिप्टीनाइन. अब इन में भी यह देखे, इन में भी बढ़ते करम में हैं, तो इस में हम देखेंगे की किस तरह से यह सोल करें. देखें, सबसे पहले, हम इनके पंदर डिफ रेंस के देखने की कोशेज करते हैं, कि कितना कितना डिफरेंस है अब 3 और 11 के अंदर देखिए दोस्तों यहां पर 8 का डिफरेंस है और फिर 11 और 23 के अंदर 12 का और 23 और 49 के अंदर है दोस्तों हमारा 20 का अंतर है तो यहां से आप देख सकते हैं कि जो अंतर आया है वो हमारा 8 12 16 20 और इन के अंदर देखिए दोस् 12, 16, 20 तो यहां पे जो 20 के बाद आएगा वो क्या हैगा दोस्तो हमारे पास 24 आएगा और यह 24 दोस्तो हमें इसके अंदर add करना है 59 के अंदर जब हम 59 के अंदर 24 को add करेंगे तो हमारे पास क्या हैगा दोस्तो 73 हमारा answer आएगा तो इस तरह से यह कोशन भी हमारा बिल्कुल असानी से हो जाएगा तो देख सकते है कि कितने असान कोशन आ रहे हैं और ऐसी बात नहीं है कि मुस्किल कोशन भी आते हैं यूजी सी नेट के अंदर वो भी हम देखने की कोशिस करेंगे अब यह देखे जून 2012 के अंदर कोशन पेपर आया था और इसके अंदर देखे इसके अंदर किस तरह से कोशन होगा इसके अंदर हम देखे तो इसमें भी जो ओर्डर है वो बढ़ते करम में है दो, छे, बारा, बीस, तीस इस तरह से इनोंने कोशन दिया हुआ है तो इसमें हम सबसे पहले इन में difference देखने की कोशिस करते हैं 2 और 6 के अंदर देखते हैं कितना है 2 और 6 के अंदर है दोस्तो 4 का difference है फिर 6 और 12 के अंदर है दोस्तो 6 का है फिर 12 और 20 के अंदर है दोस्तो 8 का है फिर 20 और 30 के अंदर है दोस्तो 10 का है फिर यहाँ पे है बारा का और फिर है यहाँ पे दोस्तो कितने का चोधा का तो यहाँ से देखे चार, छे, आठ, दस, बारा, चोधा तो अगला जो difference होगा दोस्तो वो कितना होगा सोला का difference होगा और सोला को जो हम 56 के अंदर add करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तो 72 इसका answer आएगा दोस्तो आप समझ रहे हैं आप एक बर देखी यह जो मैंने किया है सबसे पहले इन में difference देखे दो और छे के अंदर चार का, छे और बारा के अंदर चे का है बारा और बीस के अंदर आठ का है, बीस और तीस के अंदर दस का है, तीस और ब्यालिस के अंदर बारा का है तो इस तरह से आप difference देख सकते हैं, चार, छे, आठ, दस, बारा, चोदा, सोला का है और तो इस तरह से जो सोला को हम 56 में add करेंगे तो हमारा आएगा 72 तो यहां पे जो 72 इसका answer है, C answer इसका दिया हूँ है, तो दोस्तो आप बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं और आगे question देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा question आया है, दिसंबर 2012 के अंदर अब इसमें हम करने की कोशिस करते हैं और देखते हैं यह question कैसे आएगा दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें difference देखने की कोशिस करते हैं, कितना difference है जो हम basically करते हैं देखे, 0 और 6 के अंदर है, दोस्तों, 6 का हमारे पास difference है, यहां पे हम लिखे लेते हैं, 6 का 6 और 24 के अंदर जो difference है, दोस्तों, वो है हमारा 18 का 2460 के अंदर है दोस्तों वो है हमारा 36 का और फिर 60 और 120 के अंदर है दोस्तों 60 का अंतर है तो यहां से हमारा कुछ सही से पैटरन नहीं बन रहा हमें समझ में नहीं आ रहा कि क्या आगे पलस होना चाहिए क्या माइनस होना चाहिए यहां पर जो है वो सही से pattern नहीं बन रहा तो अब हम एक चीज देखते हैं दोस्तों जब मैंने आपको एक चीज बताये थे कि हमें क्यूब देखना है स्केर देखना है तो वो हम देखते कि क्या यह उसके नजदीक है या नहीं है अब देखिए इसके अंदर मैं आपको एक चीज बताओं देखिए जीरो का स्केर या क्यूब करोगे तो वो तो उतना ही रहेगा अब इसको मैं यहाँ पर लिख लेता हूं ताकि हम सब ही को अच्छे से समझ में आजाए जीरो छे चोबीस साथ और फिर हमने लिख लिया एक सो बीस अब देखिए इसके अंदर हम जब क्यूब करते हैं तो यह देखिए यह किसके क्यूब के एकवल टू है दो का क्यूब करते हैं तो आठ है दोस्तो दो की पावर थरी करते हैं जब आठ आ गया और जब इसको यह कि की power के equivalent दोस्तों आप सोच के देखिए यह जब हम तीन की power करते तो 27 तो यह कही ना कहीं 27 के करीब है उसके equal नहीं है लेकिन घीब है फिर बात आते है हमारे पास 60 अब किस के cube के equal to है यह देखि जब हम 4 का cube करते तो 4, 4, 16, 16, 64 तो कहीं न कहीं ये क्यूब के पास में जा रहा है तो उन में हम देखते कि क्या हो सकता है ये देखें हमने 0 का क्यूब किया और इस में से मालो 0 ही हमने घटा दिया तो ये आगया हमरे पास 0 फिर यहां पे 6 है तो 6 का हम करेंगे जैसे कि टू का क्यूब किया हमने आठ आ गया आठ में से हमने कितना घटा दिया दोस्तो हमने घटा दिया दो तो ये कितना आ गया छे आ गया इसी तरीके से आगे है हमारे पास 24 24 है तो 3 का हम क्यूब करेंगे 3 का क्यूब कितना गया दोस्तो 27 आ गया 27 में से हमने कितना माइनस कर दिया 3 तो यहां पर कितना जाएगा 24 आ ठीक है इसी तरीके से 60 है तो 60 का हम यहां पर कर लेते हैं 4 का क्यूब हमारे पास 64 होता है जिसको क्यूब नहीं पता है दोस्तो क्यूब का मतलब यह होता है जैसे 4 का क्यूब 4 गुना 4 गुना 4 यानि कि 3 बार गुना करना किसी भी चीज को तो 4 का क्यूब होता है दोस्तो 64 64 में से हमने 4 माइनस किया तो यहां पर आ गया हमारे पास 60 आ करेंगे तो हमारे पास बीस एक सो बीस आजाएगा तो अगली जो है दोस्तों यह कोश्चन मारक है यहां पर क्या आएगा तो यहां पर सीधी सी बात है हमें छे का क्यूब करना है छे का क्यूब और माइनस कितना करना है छे माइनस करना है तो छे का क्यूब कितना होता है दोस होता है साइध हमारा 216 हाँ 216 होता है 216 के अंदर जब हम 6 माइनस करेंगे तो हमारा जवान में सरह दोस्तों वो क्या आएगा वो हमारा 210 आंसर आ जाएगा तो दोस्तों इस तरह से थोड़े दिफिकल्ट कोश्चन भी हमारे पास आ सकते हैं बस उसको थोड़ा सा समझने की कोशिस करने हैं हाँ थोड़ा सा टाइम भी ज्यादा लग सकता है लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे इस तरह के कोश्चन की तो आपको आने लग जाएंगे जल्दी जल्दी आप करने लग जाएंगे कोश्चन और अगर किसी दोस्त को यह कोश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज आप हमें वर्ट्साप पे मैसेज कर सकते हैं अब हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे और अगर यह कोश्चन समझ में आया तो आप एक का 120 है फिर 6 ठीज है फिर एक सब्सका बहुत है अब देखिए इसकी इंदर मैंने बताए था एक अपको की सबसे पहले पीनच सह्फल है यह गलत है अब और इस झेची वह प تھेकिश और है यह सिरू में नगया उसले से चल रहा है और अगर आप ध्यान से देखोगे तो श्रू recipro मिल रहा है अब दीखें 407 hay की तीन से चीर औरह 1 20書 580 यानि कि 66 यहां से यांशी हो गया तो 9 देखी यहां पर कियो जो 120 है दोस्तो वो 40 देखिए यहां पर मैं दिखा देता हूं 40 गुना में 3 कर दिया हमने फिर 60 गुना में 3 कर दिया हमने अब देखे दोस्तो 40 गुना में 3 कर दिया हमने कितना आ गया 120 आ गया फिर 60 गुना में 3 कर दिया 180 आ गया तो फिर आगे क्या होगा दोस्तो 90 गुना में 3 होगा हमारे पास तो 9 या 27 यानि कि 270 हमारे पास आजाएगा यहां पर आप देखो 40 को 3 से गुना किया है 60 को हमने 3 से गुना किया है और फिर 90 को हम 3 से गुना करेंगे तो इस तरीके से मैंने complex भी एक series बताई थी उसके अंदर वई उल्जा पुल्जा हो सकता है तो इस तरह से इन questions को कर सकते आप थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है हर बार plus ही नहीं होगा उनके अंदर minus भी हो सकता है और plus भी हो सकता है और multiply भाग कुछ भी हो सकता है उनके अंदर हमें देखने की आवा सकता है और उनके अंदर एक जो ट्रम है छोड़के दूसरी ट्रम से भी relation हो सकता है तो ये थोड़ा आप देखने की कोशिश करना और बार बार कह रहा हूं जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा अच्छे से कोश्चन आपको आएगा और अब हम देखते दोस्तों अगला कोश्चन ये हमारा जून 2014 के अंदर कोश्चन आया था इसके अंदर 4, 5, 8, 13, 14, 17, 22 दिया है अब देखिए इसके अंदर ये कहरा कि इन में से कौन सा आंकड़ा नहीं आता कौन सी जो सीरीज है वो गलत है इनके अंदर वो हमें बतानी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों सबसे पहले वह ही करे फिर है आठ और तेरा के अंदर दोस्तों पांच का और फिर है दोस्तों हमारे पास एक का फिर है तीन का और फिर है सतरा और बाइस के अंदर है दोस्तों हमारा पांच का तो ये हमने डिफरेंस देखा है दोस्तों आप कोपी में लिख लेना चाहिए कोशन कोपी में करके द देखे, 22 के अंदर पहले क्या करना पड़ेगा, पहले हमें एक एड़ करना पड़ेगा, यानि कि कितना आ गया, हमारे पास 23 के अंदर दोस्तों, अब हमें क्या करना पड़ेगा, तीन एड़ करना पड़ेगा, कितना आ गया, 26 के अंदर हमें क्या एड़ करना पड़ेगा, द तो ठीक है अब देखिए 31 तक यिस सीरिज आगी 31 के बाद हमारा क्या होगा उसके बाद भी हमें वही सीरिज अपना नी है यानि कि देखें मैं बता रहो हूँ आपको 31 के बाद क्या करना है 31 जमा में 1 करना है तो कितना अगया हमारे पास 32 आगया 32 जमा में हमें क्या करना है 3 करना है तो ये कितना आगया 35 जमा में कितना करना है 5 करना है तो कितना आगया 40 आगया तो इनके अंदर ये देखिए दोस्तों हमारे पास 31 भी आगया था 32 भी आगया था 35 भी आगया लेकिन जो 33 है वो हमारे पास सीरीज नहीं आई, 33 जो नमबर वो नहीं आया, जो हमने कॉश्चन किया है, तो इसका राइट जो अंसर है दोस्तों, वो हमारा होगा, 33 इसका अंसर होगा, तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप कर सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है, अब हम अ आँखों के सामने ही है, हमारा, देखिया, अब चलिए, इसको मैं थोड़ा यहां पर लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, यह लिख दिया, मैंने 2, 7, 28, फिर है 63, फिर है 126, अब देखिए दोस्तों, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर देखिए, थोड़ा सा ध्यान देने की आउशकता है, 63, 63 मतलब 64 के करीब है, 126, 125 के करीब है, 28 है, 27 के करीब है, 7 है, वो 8 के करीब है, यहां से क्या कुछ आए, समझ में आपको, क्यूब है चल रहा है दोस्तों, क्यूब, क्यूब की बात हो रही है यहां पर, देखिए, अगर हम यहा साथ है तो दो का क्यूब हमने कर दिया दो का क्यूब होता है हमारे पास आठ होता है आठ में से हम माइनस एक कर देंगे तो कितना जाएगा साथ हमारे पास आजएगा इसी तरीके से अठाइस है अठाइस का क्या होगा दोस्तों तीन का क्यूब हम कर देते हैं तीन की पावर तीन कर देते हैं और प्लस में एक कर देते हैं तो कितना आजाएगा हमारे पास अठाइस आजाएगा क्यूंकि तीन का क्यूब होता है सताइस तीन तिया नो नो तिया सताइस सताइस जमा में एक यहां पर देखें दोस्तों यहां पर हमारा क्यूब हो रहा है एक का क्यूब द में जा रहा है तो हमें नास्ट में देखना चेसे हमारी 126 है 125 किसका क्यूब होता है पांच की जैने पूरी कितना क्यूब के सब Какर दिया छे का क्यूब करने की बाद हमें इसमें प्लस करना है माइनस करना है यहां पर प्लस होगा तो अगला क्या होगा माइनस होगा तो माइनस करने पर हमारे पास क्या आएगा छे का क्यूब होता है 216 सोरी एक पिनट छे का क्यूब होता है हमारे पास 216 माइनस में एक तो कितना आ दिया हुआ है तो दोस्तों इस तरह से आप कोशन कर सकते हैं और चलिए अगला कोशन देखते हैं यह हमरा जून 2015 के अंदर कोशन आया है इसके इन्हों ने सीरिज दिये 259-1937 अब इसमें करने की कोशिस करते हैं इसमें क्या हो सकता है यह देखे 259-1937 देखिए कई कोशन ऐस होते हैं जो देखते ही हमें आइडिया सा लगने लग जाता है अब देखिए इन दोनों के अंदर कितना है इन दोनों के अंदर क्या है इन दोनों के अंदर क्या है यह देखिए दो दूनी च्यार जमा में एक कितना हो गया पांच हो गया अब नो कैसे हो सकता है पांच दू ठीक है, फिर हमारे पास नो हो गया, नो दुनी, अठारा जमा में एक, उनिस हो गया, तो यहां से बिलकुल हमारे पास साफ साफ नजर आ रहा है, चलिए मैं आपको थोड़ा करके दिखा देता हूँ, देखे, दो गुना में दो जमा में एक, एक्वल्ट हो गया, पांच, फि पिर क्या है, नो गुना में दो पलस में एक, कितना हो गया हमारे पास, उनिस हो गया, यह करके देखे, दो दुनी चार और एक पांच, पांच दुनी दस, दस में से एक गया, नो, दुनी अठारा जमा में एक, उनिस हो गया, इसी तरीके से 37 कैसे आएगा, उनिस गुना में दो उन्नी दुनी 38 माइनस में 1 कितना हो गया 37 हो गया तो अब देखिए अगला क्या आएगा 37 गुना में 2 और पलस में 1 तो कितना आएगा यह आप देखें यह हमारा आएगा 75 37 गुना में 2 होता है 74 पलस में 1 75 इसका आणसर आजाया तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं और आप करके देखना दोस्तो यह जितने वी कोशन करवाए हैं मैंने आप सभी यह कोपी में लिखना इनकी स्टेट्मेंट और करके देखना और हमारे पास अगस्त 2016 का कोशन है इसके इन्दर देखी इन्होंने दिया 1513 2541 अब इस में देखते हैं कि इसमें हमारा क्या हो सकता है अब देखिए 1513 25 और फिर 41 अब देखे इनके इंदर सबसे पहले इन में देखते एक और पांच के अंदर कितना डिफरेंश है दोस्तो च्यार का है पांच और तेरा केंदर है दोस्तो आठ का है तेरा और पच्छिस केंदर कितना है दोस्तो बारा का है पच्छिस और एकतालिस केंदर है दोस्तो 16 का अंतर है तो अगला क्या आएगा दोस्तों यहां पे हमारा 20 आएगा 16 के बाद क्या आता है 20 20 को जब हम 41 के अंदर add करेंगे तो कितना आजाए है हमारे पास 61 आजाएगा और यह question हमने पहले भी किया था दोस्तों तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है बस थोड़ी सी practice करने की आवश्चता है अब देखे दोस्तों यह हमारा जनवरी 2017 के अंदर question आया था इसमें देखते हैं कि क्या होगा और यह question भी दोस्तों हमने ध्यान नहीं देते हैं देखे इसके अंदर एक चार 27 फिर है 16 और फिर है 10 दे दिया और फिर है 36 यह तो दोस्तों बिल्कुल असान है कैसे असान है देखे है इसके अंदर मैं बताओं आपको जैसे एक एक का तो चाहिए आप क्यूब कर लो स्केर कर लो जो कुछी भी कर लो वो तो एक ही रहेगा अब देखे चार है चार किस की कुल्ट हो सकता है दो की पावर दो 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 नहीं चार 27 क्या हो सकता है दोस्तों तीन की पावर तीन चार क्या हो सकता है दो की पावर दो और 16 क्या हो सकता है दोस्तो चार की पावर दो अब देखी थोड़ा जिन दोस्तों को मैथ थोड़ा कम आता वो थोड़ा ध्यान दीजिए यहाँ पे जैसे एक की पावर हमने तीन ही कर लिया एक की पावर तीन करेंगे तो एक ही आएगा 2 की power हमने 2 की 2 दूनी 4 3 की power 3 की 3 तीया 9 नो तीया 27 फिर 4 की power 2 की 4 चौके 16 तो यहां पे क्या आएगा दोस्तो यह जो 10 दिया हुआ है इस तरह का यहां पे इस पे क्या आएगा यहां पे हम क्या करेंगे 5 के power 2 करेंगे या 3 करेंगे पहले यह बताइगे हम यहां पे power 3 करेंगे क्योंकि यहां पे देखे पहले power 3 है फिर 2 है फिर 3 है फिर 2 है तो अब क्याएगा 3 power आएगी तो 5 की power जब 3 करते तो कितना आएगा पंजो पंजो 25 और 25 गुना में 5 कितना होता है 125 होता है दोस्तो तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से question कर शकते हैं और अगला question देखते हैं दोस्तो यह question हमारे पास जुलाई 2018 के अंदर आया था इसके अंदर देखते हैं यह देखिए इन्होंने कहा है minus 1 फिर 5 पांच फिर 15 और फिर 29 अब देखिए इसके अंदर सबसे पहले हम difference देखने की कोशिश करते हैं अब देखिए minus 1 और 5 के अंदर कितना difference है यह बताए दोस्तो सबसे पहले आप इनके अंदर कितना difference है इसके अंदर कई दोस्त कहेंगे कि 5 का difference है कई 6 कहेंगे तो real में इसके अंदर जो difference है दोस्तो वो 6 का difference है क्योंकि इसके अंदर 0 हम count करेंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि 6 का difference हो गया फिर 5 और 15 के अंदर दोस्तो 10 का difference है फिर 15 और 39 के अंदर हमारे पास 14 का difference है तो अब देखिए इनके इंदर कितने का difference है, नीचे देखिए दोस्तो support है, चार चार का difference है, छे जमा में 4 10, 10 जमा में 4 14, 14 जमा में 4 कितना होगा? दोस्तो उठारा होगा, और यह 18 जब हम 29 के इंदर add करेंगे, तो हमारा कितना आएगा दोस्तो वो आएगा हमारे पास 47 आएगा तो दोस्तो आप देख सकते कि कितने असान कोश्चन आ रहे हैं कितने असान कोश्चन आ रहे हैं लेकिन फिर भी हम नहीं कर पाते तो थोड़ा आपको practice करने की आवशकता है और ये देखे जुलाई 2018 में कोश करते हैं दोस्तों अगला कोशन आता है दोस्तों हमारे पास दिसंबर 2018 का कोशन अब देखिए इसके अंदर 51949 18295 में इन्होंने सीरीज दिये और अगली सीरीज हमें देखने हैं क्या आएगी दोस्तों ये कोशन आप करके देखना बिलकुल असान है थोड़ा सा बस दिफिकल्ट हो सकता थोड़ा सा ध्यान देने कि आख सकता है चलो हम अपको हिंट बता देता हूं इसका हिंट क्या होगा देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है 5 और 19 के अंदर फिर 19 और 49 के अंदर इन सभी के अंदर आप difference देखना ठीक है सभी के अंदर difference देखना हम माल लेते हैं कि difference आगया 10 14 25 इस तरीके से difference आगया वो difference आने के बाद में फिर नीचे जो एक और difference आए इन दोनों के बीच में जो difference आए व और जो भी difference आए यहां पे जो दोस्तो currentlyまぁ चलो मेरी बात संजय मैं क्या कह रहा हूं चलो मैं एक बाद फिर से समझा दिता हूं ता कि आपको problem ना हो सबसे पहले इनके अंदर डिफरेंस देखना दोस्तों 5 और 19 के बीच में 19 और 49 के बीच में 101 के बीच में इन सभी के बीच में आप डिफरेंस देखना और वो जो डिफरेंस आए फिर उनके अंदर डिफरेंस देखना क्या क्या डिफरेंस हो ठीक है और वो जो डिफरेंस आए वो common difference कितना है वो digit फिर उसके अंदर add करना ठीक है इस तरीके से आप करके देखना यह आज है बिल्कुल सान है अगर फिर भी किसी भी दोस्त को यह question नहीं आता है तो आप हमें वर्टसप पे contact करना हम आपको answer देने की क्या इस का answer चार्शों उने चार्शी आता या नहीं आता है ठीक है और आगे दोस्तों आगे हमारे पास दिसंबर दो हजार अठारा का ही question paper है यह तो इसके अंदर देखे यह भी असान है ज्यादा difficult नहीं है देखे इसके अंदर क्या है जीरो वन नो छतिंश और सो अब देखे दोस्तों यह तो बिल्कुल असान है दोस्तों बिल्कुल असान है यह तो साफ साफ सब्गह में दिख रहा है देखे टिलby no नो कि कि क्यावर होती दोस्तों तीन द्यार audi cis अचूचिकू-चू-च्षा थे 100 है दस की पावर 2 यहां पर आ गया यहां पर 1 है तो 1 की पावर 1 0 है जिरो की पावर 2 कर दो यहां पर एक की पावर अब देखे 0 1 3 6 10 यहां पर वोगे सभी की पावर हो रही है तीन की पावर दो तीन तिया नो छे की पावर छेको छेको छती सो की दस की पावर दस की पावर टू सो हो गया अब यहां पर देखें दोस्तों यहां पर एक का डिफिरेंट्स यहां पर दो का यहां पर तीन का यहां पर च्यार का तो आगे क्या आएगा दस में जब हम पांच करेंगे तो पंधरा जाएगा और पंधरा की पावर्टू कितना होगा दोस्तों वो हमारे पास होगा 225 यानि किसका अंसर क्या होगा और संद्दों नमबर 4 225 इसका आजाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं और अगर आपको जयारफ लेना, तो आप एस सभी के सभी कोशन आप एक वर दोबारा करके देखिये, यह डैफिनेस, यह सवाल है, कौपी में लिखिये, कौपी में कर करके देखिये, और कोई सवाल नहीं आता है तो answer हमने यहाँ पर explanation के साथ समझाया हुआ है आप दोबारा वीडियो देखिए आपको समझ में आजएगा तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए comment कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारे आने वाली वीडियोज को साली से देख सके थैंक्यू दोस्तो करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाटसप नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए